दस February को जन्मे लोग अपनी बात के पक्के, इरादों के पक्के होते हैं। एक रॉयल पर्सनैलिटी के मालिक, राजा की तरह अपना जीवन जीना पसंद करते हैं। लीडरशिप क्वालिटी आपकी बहुत स्ट्रांग होती है। पॉजिटिव सोच के साथ आप आगे बढ़ते हैं। रचनात्मक प्रवृत्ति के होते हैं। आप एक अच्छी सोच वाले इंसान हैं। दूसरों की मदद करने में हमेशा आगे रहते हैं। सबके साथ अच्छा व्यवहार रखते हैं। आप लोगों को सभी से प्यार और सम्मान उम्मीद से भी कहीं ज़्यादा मिलता है। लोगों से काम लेना आप अच्छे से जानते हैं। फिजिकल वर्क करने की बजाय आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। अपना कार्य क्षेत्र भी आप ऐसा ही चुनते हैं जहाँ पर फिजिकल एक्टिविटीज़ कम से कम हो। खोजी प्रवृत्ति के होते हैं। किसी भी काम को करने से पहले काफ़ी जांच परख करने के बाद ही उस काम को करना पसंद करते हैं। यात्राएं करना भी आप बेहद पसंद करते हैं। यात्राओं के जरिए आप अपने कार्य क्षेत्र को आगे बढ़ाने की क्षमता भी रखते हैं। अच्छी शिक्षा प्राप्त करते हैं। आप लोगों को सरकारी और ऊंचे पदों पर भी देखा जा सकता है। अगर सरकारी पद पर नहीं भी होते हैं तो प्राइवेट संस्थानों में भी अच्छे पद पर कार्य कर रहे होते हैं। व्यापार या नौकरी, हर क्षेत्र में आप सफलता हासिल करते हैं। आप लोग महत्वाकांक्षी होते हैं। जिस भी कार्य क्षेत्र में कार्य करते हैं अत्यधिक सफलताएं और ऊंचा मुकाम हासिल करके ही रहते हैं। सुर्खियों में रहना आपको बहुत पसंद है। हर काम में आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। एनर्जेटिक तो होते ही हैं, अपने इरादों के पक्के होते हैं। एक बार जो मन में डिसाइड कर लिया उसे पूरा करने की जी जान से कोशिश में लगे रहते हैं। स्वतंत्र जीवन जीना पसंद करते हैं। अपना बिजनेस भी इंडिपेंडेंटली, अकेले स्वतंत्र होकर चलाना पसंद करते हैं, जिसमें किसी का हस्तक्षेप ना हो, क्योंकि आप लोग किसी के भी दबाव में रहकर काम नहीं कर पाते। धन के मामले में भी आप भाग्यशाली साबित होते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा लोगों पर आप खर्चा भी करते हैं। ईमानदार हैं, काम को योजनाबद्ध तरीके से करते हैं, मिलनसार होते हैं, दोस्त बहुत होते हैं आपके, बात के भी धनी हैं, लोग आपको सुनना पसंद करते हैं। जिंदा दिल इंसान, खुश मिजाज, अच्छा पहनना, अच्छा खाना पीना, फैशन के हिसाब से चलना आपका पैशन है। हमेशा सच का साथ देते हैं और झूठ बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। अपनी बात के पक्के होते हैं। बहुत ही केयरिंग नेचर है। रोमांटिक भी काफ़ी होते हैं। अपने प्यार को लेकर काफ़ी गंभीर होते हैं। भले ही आप ऊपर से कड़क मिजाज लगते हो, लेकिन अंदर से आप बहुत ही कोमल हृदय वाले होते हैं। आप लोगों को समझना थोड़ा सा मुश्किल इसलिए होता है कि आप बाहरी दिखावा ज़्यादा करते हैं। आपके आकर्षक और रौबदार व्यक्तित्व को देखकर लोग अक्सर आपकी ओर आकर्षित भी होते हैं। आप लोगों के ज़्यादातर प्रेम विवाह देखे गए हैं। जिस तरह से आप स्वयं अपने पार्टनर के लिए लॉयल और कमिटेड रहते हैं, वैसे ही उम्मीद आप अपने पार्टनर से भी रखते हैं। रिश्तों में आप ईमानदारी रखते हैं। एक जिम्मेदार इंसान के रूप में आप निखर कर आते हैं और अपनी जिम्मेवारियों से कभी पीछे भी नहीं हटते हैं।
थोड़े भावुक होते हैं और बिना सोचे समझे किसी पर भी भरोसा भी कर लेते हैं, जिसका आप लोगों को कई बार खामियाजा भुगतना पड़ जाता है। लेकिन एक बात पक्की है कि जिससे भी आप प्यार करते हैं उसका हमेशा ख्याल रखते हैं, उन्हें हमेशा खुश रखने की कोशिश करते हैं। अपने बच्चों का पालन पोषण भी आप बहुत अच्छे से करते हैं, उन्हें भरपूर प्यार और समय देते हैं। आप एक फैमिली ओरिएंटेड पर्सन हैं। 10 February को जन्मे हैं आप, तो आपका मूलांक बनता है एक। आप लोगों में सूर्य की एनर्जी तो शामिल है ही, साथ में शून्य की एनर्जी भी शामिल है। आप लोग सूर्य की भांति तेज चमक लिए हैं, एनर्जेटिक हैं, एक्टिव तो होंगे ही, साथ ही शून्य की वाइब्रेशन भी प्राप्त करते हैं। शून्य यानी कि ब्रह्मांड, सृष्टि की रचना। एक से नौ तक के सारे के सारे अंक इस शून्य के भीतर समाये हैं। शून्य की अपनी एक अलग वैल्यू है, एक अपनी अलग एनर्जी है, जिसके साथ भी जुड़ता है उसकी वैल्यू को बढ़ा देता है। शून्य जिसकी भी डेट ऑफ बर्थ में आता है, ऐसा व्यक्ति ग्राउंडेड होता है, ग्राउंड टू अर्थ होता है। वो बड़ी बड़ी बातें हवा में करने वाला नहीं होता, उसके पैर हमेशा जमीन पर रहते हैं, वो बहुत प्रैक्टिकल बात करता है, चाहे वो कितनी ही बड़ी पोस्ट पर क्यों ना हो। अंक एक वालों की अपेक्षा ऐसे लोग थोड़े शांत स्वभाव लिए होते हैं, कम इगोस्टिक नेचर लिए होते हैं। दस का ये अंक मान, सम्मान, आपके आत्मविश्वास, आपकी आस्था का सूचक है। दस का ये अंक धन का सूचक है, आपके उत्थान और पतन का भी सूचक है। दस के इस अंक को बहुत ही शुभ अंक माना जाता है। दस February को जन्मे लोगों की सूर्य राशि है कुंभ, यानी कि एक्वेरियस। कुंडली में सूर्य आपकी जिस राशि में होगा वही आपकी सूर्य राशि होगी। सूर्य राशि हमारी सामाजिक छवि को दर्शाती है। आपका सोशल स्टेटस कैसा रहेगा ये हम सूर्य राशि से भलीभांति जान सकते हैं। यहाँ आपको एक बात और क्लियर कर दूं, जब भी आप अपने कैरियर का चुनाव करें तो अपनी सूर्य राशि और अपने डेस्टिनी को नंबर को देखकर, अपने भाग्यांक के अंक को देखकर चूज करें, क्योंकि हमारी बर्थ डेट हमारी नेचर को दर्शाता है, जबकि हमारा भाग्यांक जो कि ईश्वर के द्वारा दी गई हमारी डेस्टिनी है, हमारे पूरे जीवन की डेस्टिनी। इसलिए आप सभी को अपनी सूर्य राशि और अपनी मंथ के अनुसार अपने कैरियर का चुनाव करना चाहिए, तभी आप अपनी मंजिल को आसानी से प्राप्त कर पाएंगे। जय श्री कृष्णा दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक नज़र अपने आप पर भी डालना चाहती हूँ। मैं R Rumi, एक काउंसलर, न्यूमरोलॉजिस्ट, वैदिक एस्ट्रोलॉजर। अगर आप भी अपनी लाइफ से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या का समाधान मुझसे मुझसे पर्सनल कंसल्टेंसी चाहते हैं तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं, या फिर आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं, जहां आप डिटेल में सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। काउंसलिंग के जरिए आप अपनी डेट ऑफ बर्थ और कुंडली प्रेडिक्शन के द्वारा नेम के आधार पर अपनी हर समस्या का समाधान दो से तीन सेशन में मुझसे प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन एक बात का अवश्य ख्याल रखिएगा कि ये पर्सनल कंसल्टेशन पेड है। चलिए वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं और जान लेते हैं 10 February को जन्मे लोगों के बारे में थोड़ा सा और अधिक गहराई से।
आप लोगों पर सूर्य और शनि का प्रभाव विशेष रूप से देखने को मिलेगा। सूर्य हमारी आत्मा है, हमारा यश, मान, सम्मान है, तो शनि न्याय के देवता है, कर्म प्रधान ग्रह है। जहां मकर शनि के जातक शारीरिक कार्यों पर अधिक बल देते हैं, वहीं कुंभ शनि के जातक मानसिक विचारों के धनी होते हैं। अपनी इच्छाओं और योजनाओं को पूरी प्लानिंग के साथ करने के इच्छुक होते हैं। अपने विचारों में किसी का हस्तक्षेप पसंद नहीं करते हैं। ऐसे व्यक्ति मौलिक विचारों वाले होते हैं, अति महत्वाकांक्षी होते हैं, दृढ़ निश्चयी होते हैं, इसीलिए जोखिम उठाने के लिए भी तैयार रहते हैं। आप अपने जीवन में मान सम्मान प्राप्ति के अनेक अवसर प्राप्त करते हैं। उच्च पदों पर आपको आसीन देखा गया है। सही गलत का निर्णय लेना आप जानते हैं और इसके लिए आप कभी भी किसी के आगे झुकना पसंद नहीं करते हैं। आपके अधीनस्थ, आपके कुलीग्स आपको सम्मान की दृष्टि से देखते हैं। आप ऐसे काम में ही अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं जो रचनात्मक हों, आपकी प्रतिष्ठा के अनुकूल हों। आप लोग लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ चलने वाले लोग हैं, नई जनरेशन के साथ कदम से कदम मिलाकर चलते हैं। आप पुराने रीति रिवाजों और प्राचीन पद्धति से कार्य करना आप बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं। आप अपने कार्यों के लिए पूरे कॉन्फिडेंट रहते हैं। आपके काम में कोई नुक्ताचीनी निकाले या किसी प्रकार की इंटरफेरेंस करे, आप बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते हैं। आप लोग अति महत्वाकांक्षी होते हैं, इसलिए थोड़े से धन, मान, सम्मान, ऐश्वर्य, पैसे से संतोष नहीं करते हैं। आपको लाइफ में ऊंचा पद चाहिए, मान प्रतिष्ठा, खूब सारा धन चाहिए और इसके लिए आप निरंतर प्रयत्नशील भी रहते हैं। सूर्य और शनि दोनों आपस में शत्रुता का भाव रखते हैं, शत्रु राशि हैं। एक और सूर्य को सात्विकता और शुभता फैलाने वाला ग्रह माना जाता है, व्यक्ति में ये प्रकाश फैलाता है, तो वहीं दूसरी ओर शनि को तामसिक और कठोर ग्रह माना गया है। ये व्यक्ति के जीवन में संघर्ष और अंधकार पैदा करता है। अब प्रकाश और अंधकार का मिलन एक विचित्र भी परिणाम देगा। इससे सूर्य भी दूषित होता है और शनि भी। सूर्य को पिता माना गया है और शनि को उनका पुत्र, जिस कारण इसका प्रभाव कम या ज्यादा देखने को मिलेगा। इससे पिता पुत्र में तालमेल नहीं बैठेगा या फिर पिता या पुत्र किसी भी कारणवश एक दूसरे से दूर रहने पर मजबूर हो सकते हैं। कई बार तो यहां तक देखने में आया है कि पिता या पुत्र दोनों में से कोई एक ही तरक्की कर पाता है। पिता पुत्र में झगड़ा ज्यादा बढ़ जाने पर वो पुत्र को अपनी संपत्ति से दूर भी कर सकता है। सूर्य प्रकाश है और शनि अंधकार। रोशनी अंधेरे को समाप्त कर देती है। प्रकृति का ये नियम है कि अंधकार और प्रकाश दोनों एक साथ नहीं रह सकते। एक के समाप्त होने पर ही दूसरे का अस्तित्व रह पाता है। आपके स्वास्थ्य में परेशानी बनी रह सकती है, धन संबंधी परेशानियां हो सकती हैं, आपकी वाणी उग्र हो जाने पर काम बिगड़ने लग सकते हैं।
काफी मेहनत करने के बाद ही कठिनाई से सफलता हाथ आएगी। यहाँ तक कि आपका वैवाहिक जीवन भी खराब हो सकता है। पति पत्नी में एक दूसरे को झेलने जैसी स्थिति आ जाती है। कभी कभी तो हिंसात्मक स्थिति भी उत्पन्न हो जाती है। अगर कुंडली में सूर्य कमजोर और शनि मजबूत स्थिति में हुआ तो तलाक की नौबत भी आ सकती है। कुंडली में सूर्य और शनि की स्थिति ही आपके कम या अधिक प्रभाव का संकेत देगी। अगर कुंडली में शनि उच्च के हुए तो छत्तीसवें वर्ष के बाद थोड़ी स्थिरता आनी शुरू हो जाती है, लेकिन यहाँ शनि व्यक्ति से कठिन परिश्रम अवश्य करवाता है। आप लोगों के मित्र अंक होते हैं दो, तीन और नौ। दो का अंक चंद्रमा, तीन गुरु और नौ का अंक मंगलदेव का। आपके लिए समान अंक होते हैं पाँच का, यानी कि बुध। आपके लिए शत्रु अंक हैं चार, छः, सात और आठ। छः का अंक शुक्र का और आठ का अंक शनिदेव का, चार राहु और सात का अंक केतु का। यहाँ राहु केतु सूर्य को ग्रहण लगाते हैं, इसलिए शत्रु माने गए हैं। आपके लिए शुभ दिन होता है रविवार और सोमवार, यानी कि संडे और मंडे। आपके शुभ रंग हैं गोल्डन, तांबई, कत्थई रंग, ब्राउन कलर, ऑरेंज कलर, नारंगी, येलोइश कलर, येलो और पीला और लाल रंग का मिक्स कलर। आप लोगों की दोस्ती और कंपैटिबिलिटी उन लोगों के साथ अच्छी और घनिष्ठ देखी गई है जो आपके ही टाइम पीरियड में पैदा हुए हैं, यानी कि इक्कीस जनवरी से सत्ताईस फरवरी और इक्कीस जुलाई से सत्ताईस अगस्त के मध्य। और इस समय के बीच में अगर आपके साथी का जन्म एक, दस, उन्नीस या अट्ठाईस तारीख को हुआ है तो सोने पे सुहागा। इसके अलावा इक्कीस फरवरी से सत्ताईस मार्च, इक्कीस जून से सत्ताईस जुलाई, इक्कीस मार्च से सत्ताईस अप्रैल, इक्कीस नवंबर से सत्ताईस दिसंबर, इक्कीस दिसंबर से सत्ताईस जनवरी और इक्कीस अक्टूबर से सत्ताईस नवंबर के मध्य जन्मे लोगों के साथ आपकी विपरीत लिंगी आकर्षण, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन देखा जा सकता है। अगर आप इस समय के बीच में कोई नया कार्य, कोई शुभ कार्य आरंभ करते हैं तो ये भी आपके लिए अति शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आप अपने बारे में और भी अधिक जानकारी चाहते हैं और भी गहराई से जानना चाहते हैं अपने आप को, तो मेरे साथ जुड़े रहिए। मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो आगे शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। हाँ, अगर आप मुझसे पर्सनल कंसल्टेशन चाहते हैं, अपनी समस्याओं का निदान पाना चाहते हैं तो वो पेड हैं। आप उसके लिए मुझसे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। मैं R Rumi अभी आप सबसे विदा लेना चाहूँगी। जय श्री कृष्णा दोस्तों।